उद्यमी योजना और बिहार स्टार्टअप पॉलिसी की जानकारी के लिए आप ज्वाइन करें उद्यमी योजना ग्रुप। ये स्पेलिंग आप देख लीजिएगा, इतना लोगों ने अभी तक ज्वाइन कर लिया है। UDYAMI योजना करके आप टेलीग्राम में सर्च करेंगे तो ये लोगो आ जाएगा, आप ज्वाइन कर सकते हैं।
नमस्कार साथियों, आज के इस वीडियो में मैं बात करूंगा कि राशि का स्वीकृति पत्र यानी सैंक्शन लेटर मिल जाने के बाद सैंक्शन लेटर के कितने दिन के बाद आपका पेमेंट आता है, और जब आपका 3 किस्त में राशि दिया जाएगा तो तीनों किस्त मिल जाने के बाद जब राशि को समान 84 किस्तों में 7 वर्षों में लौटाना पड़ेगा तो किस माध्यम से आप लौटाएंगे और कितना दिन के बाद आप लौटाएंगे। इसमें आप देखेंगे कि तकरीबन टोटलिंग जो 9 यहाँ पे कंडीशन दिया गया है, शर्त दिया गया है, इन 9 जो कंडीशन है उसको मैं बारीकी से समझाऊंगा। तो इसमें आप देखेंगे कि यहाँ से बारीकी से ये दिया गया है, जैसे यहाँ पे आपका पत्रांक रहेगा, ये आपके घर पे जाएगा, ये लेटर जाएगा। जैसे 14 मार्च को ये गया हुआ है, तो 14 मार्च को जब ये मिला है सैंक्शन लेटर, तो मैं संक्षेप में बात करूं तो बहुत सारे लोगों का 4 से 5 दिन में पेमेंट गिर जाता है। जब ये लेटर जब आपके हाथ में जाएगा, इसका मतलब ये हुआ कि जो कंडीशन है, जिन शर्तों के आधार पर आपको गवर्नमेंट आपका राशि देगा, उसका ये सैंक्शन लेटर होता है। तो ये क्या है कि जब आपको हाँ राशि पहला किस्त की राशि मिलने से पहले आपके घर पे ये आपके पता पर, एड्रेस पे आपके घर पे पहुंचेगा। तो इसमें क्या है कि जब यहाँ पे देख सकते हैं कि 14 मार्च को ये आया है, तो समझिए कि 4 से 5 आएगा, तो समझिए कि 20 तारीख से पहले इनका पेमेंट गिर जाएगा। अब इसमें हो सकता है कि मेरा ये कहना है कि 4 से 5 दिन बहुत सारा लोग का लगता है कि 4 से 5 दिन भी के अंदर भी अगर नहीं आया है तो समझिए कि आपका बहुत ज़्यादा लेट करेगा तो 15 दिन आपका लेट कर सकता है, समझे। तो ये प्रोसेस क्यों आपका एक कारण मैं बताता हूँ कि आखिर लेट क्यों होगा, किस कारण से आपका पेमेंट हो सकता है कि आपका रुक जाएगा। तो इसमें देखेंगे कि क्या है कि मेनली मेरा ये कहना है कि 4 से 5 या 7 दिन के अंदर में जो आपका पैसा तो आपका यहाँ पे आ जाएगा, खाते में आपको मिल जाएगा। तो इसमें क्या है कि हो सकता है कि संडे हो, तो संडे का तो बैंक बंद रहता है, जब बैंक बंद रहेगा तो पेमेंट कैसे आएगा। तो हो सकता है कि इसमें जो सरकारी छुट्टी हो, जब आपका सैंक्शन लेटर मिलेगा तो उसमें आपको ये देखना है कि या तो कहीं आपका हो सकता है कि सरकारी छुट्टी हो जिसके कारण बैंक बंद रहेगा। तो ऑब्वियसली बात है कि जब संडे के दिन तो बैंक बंद रहता है तो पेमेंट कैसे गिरेगा, या तो सरकारी छुट्टी रहेगा तो भी बैंक बंद रहेगा तो पेमेंट नहीं गिरेगा। तो इस आधार पर आपको ये देखना होगा और तभी जाकर के आपका पेमेंट गिरेगा। तो ये सब बात कुछ होती है। इसके बाद क्या है कि अब बिना समय गंवाए हुए मैं ये पूरे डिटेल्स में मैं बात कर देता हूँ। जैसे कि बारी बारी से पहला जो यहाँ पे दिया हुआ है कि आवेदक द्वारा उद्योग विभाग बिहार सरकार को समर्पित विस्तृत परियोजना प्रतिवेदन यानी DPR के अनुरूप नए उपक्रम की स्थापना की जाएगी। जो DPR पे आपने दिया था, DPR पे सारा कुछ आपका वहाँ पे एड्रेस देना रहता है, वही के अनुसार आपका होगा। उद्यमी द्वारा इस परियोजना को किसी पुरानी परियोजना के साथ जोड़ा नहीं जाएगा। आपका मन होगा कि भाई कोई मेरा परियोजना है, प्रोजेक्ट है, पहले से चल रहा है, क्या मैं उसी के आधार पर मैं कर सकता हूं? तो नहीं कर सकते हैं। आप इस परियोजना को पुराने परियोजना से आप नहीं जोड़ सकते हैं। इसके बाद है कि दूसरा नंबर है कि लाभों को स्वीकृति के उपरांत प्रस्तावित उपक्रम या कार्यकलाप अथवा स्थान में विचलन की स्वीकृति नहीं दी जाएगी। यहाँ पे कंडीशन है कि बहुत सारे लोग हैं कि अगर आपका, मैं बार बार आपको कहता हूँ कि पहला किस्त मिलने के बाद आप स्थल परिवर्तन और प्रोजेक्ट चेंज नहीं कर सकते हैं। प्रोजेक्ट चेंज करना चाहते हैं तो पहला किस्त की राशि मिलने के बाद जब आपका ट्रेनिंग होगा, ट्रेनिंग के बाद DIC को एक लेटर देना पड़ेगा आप अपने जिला उद्योग केंद्र में कि मैं अपना प्रोजेक्ट चेंज करवाना चाहता हूं, तो वो चेंज कर देगा। तो इसमें क्या है कि जब जो एड्रेस आपने दिया था ऑनलाइन के समय, बस वही एड्रेस रहेगा। अगर आप चेंजिंग करते हैं तो आपका जो प्रोजेक्ट है उसको कैंसिल कर देगा, आपको लाभ से वंचित कर दिया जाएगा। इसलिए किसी प्रकार का आप चेंजिंग नहीं कर सकते हैं। अब इसमें क्या है कि वही बात यहाँ पे दिया हुआ है कि किसी लाभ को अगर स्वीकृति के उपरांत प्रस्तावित जो उपक्रम है, कार्यकलाप है, स्थान में विचलन की स्वीकृति नहीं दी जाएगी। किसी विचलन या परिवर्तन अथवा संशोधन की आवश्यकता होने पर लाभुक को महाप्रबंधक जिला उद्योग केंद्र के माध्यम से उद्योग, यहाँ कंडीशन देखिए यहीं पर ही है। अगर मान लेते हैं कि अगर आप संशोधन करना चाहते हैं तो लाभुक को एक चांस यहाँ पे देख रहे हैं, इसी में दिया हुआ है कि लाभुक को महाप्रबंधक जिला उद्योग केंद्र के माध्यम से उद्योग विभाग बिहार सरकार से लिखित अनुमति प्राप्त करनी होगी। आप अपने मन से आप नहीं कर सकते हैं, इसके लिए अनुमति लेना पड़ेगा, तो महाप्रबंधक से लेना पड़ेगा। अब यहाँ पे बात आती है कि महाप्रबंधक के अगर मैं लेटर लिखूंगा तो क्या वाकई में स्थल परिवर्तन या प्रोजेक्ट चेंज हो सकता है क्या? तो यहाँ पर तो यही बात तो दिया हुआ है कि अगर मान लेते हैं परियोजना में, हाँ, लेकिन ये काम अब पहला नंबर तो नहीं कर सकते हैं, लेकिन दूसरा नंबर पर है कि यहाँ पे दिया हुआ है कि किसी, यहाँ पे देखिए ना दिया हुआ है ना दूसरा नंबर में, किसी विचलन या परिवर्तन अथवा संशोधन की आवश्यकता होने पर किसी प्रकार का संशोधन अगर करवाना है तो लाभुक को महाप्रबंधक जिला उद्योग केंद्र से चाहे स्थान में परिवर्तन करवाना हो या प्रोजेक्ट चेंज के बारे में तो नहीं, लेकिन स्थान परिवर्तन के बारे में अगर हो सकता है एक स्थान से दूसरे स्थान पर, हाँ, लेकिन अपने ही जिला में आप कहीं भी कर सकते हैं। तो इसके लिए आपका क्या है कि डायरेक्टली अपने मन से आप तो आप नहीं कर सकते हैं, लेकिन हाँ इसके लिए कंडीशन यहाँ पे दिया हुआ है कि महाप्रबंधक, हर जिला में एक जीएम होता है, तो महाप्रबंधक जिला उद्योग केंद्र के माध्यम से आप उसको एक लेटर देंगे, अगर वो स्वीकृति दे देगा कि हाँ भाई आप प्रोजेक्ट चेंज कर सकते हैं या तो आप स्थल परिवर्तन कर सकते हैं, तो उसकी मर्जी से आप कर सकते हैं, ये कहना है। इसके बाद है कि इस योजना अंतर्गत आवेदक को स्वीकृत राशि की विमुक्ति 3 किस्त में किया जाएगा। आपको मैंने बताया था कि 3 किस्त में किया जाना है। अब यह है कि परियोजना लागत की स्वीकृति के पश्चात प्रथम किस्त के रूप में परियोजना लागत का 40%, यानी जो डीपीआर आपका बना था उसका 40% अधिकतम 4 लाख स्वीकृत की जाएगी, ये यहाँ पे दिया हुआ है। और एक चीज़ और यहीं पे क में दिया हुआ है कि हम आपको जो अधिकतम 4 लाख की राशि देंगे, और ये ख में दिया हुआ है कि प्रथम किस्त प्राप्त राशि से आवश्यकता आधारित अधिकतम 1 लाख रुपया जो ना शेड निर्माण या आधुनिकीकरण के लिए व्यय किया जाएगा। आप जो खर्च करेंगे 1 लाख आपका शेड निर्माण में खर्च करेंगे, बाकी जो 3 लाख है ना उसको आप मशीन निर्माण में, आपको प्लांट या मशीन निर्माण में आपको खर्च करना पड़ेगा। हालांकि मैंने कई सारा वीडियो अपलोड किया था कि जो पहला किस्त की राशि आपका मिलेगा तो कैसे खर्च करना है उपयोगिता प्रमाण पत्र मास्टर रोल के आधार पर। तो यहाँ पर देखेंगे कि पहला एक बार मैं थोड़ा एक बार और रिपीट में कर देता हूँ थोड़ा, अगर जो जानते होंगे तो उसका रिवीजन हो जाएगा और नहीं जानते हैं तो आपके नॉलेज के लिए ठीक रहेगा। तो इसमें क्या है कि चयन समिति द्वारा निर्णय लिया गया कि योजना अंतर्गत स्वीकृत राशि की विमुक्ति 3 चरण में किया जाएगा। वही बात वहाँ पे सैंक्शन लेटर में भी आपको दिया हुआ है। इसके बाद क्या है कि प्रथम चरण में परियोजना लागत का 40% अधिकतम 4 लाख स्वीकृत किया जाएगा, यही बात सही है। अधिकतम 1 लाख रुपये व्यवसाय स्थल, ये यहाँ पर क्लियर कर दिया हुआ है कि 1 लाख जो है ना, जैसे कि 4 लाख की राशि मिला तो ये दो भाग में इसको डिवाइड करना है, 1 लाख और 3 लाख, वही यहाँ पे दिया हुआ है। समझ रहे हैं बात के।
तो यही यहाँ पे दिया हुआ है मेरे भाई कि 1 लाख व्यवसाय स्थल के है ना नवीकरण के लिए, यानी जहाँ पे है उसी को आप बना हुआ है तो थोड़ा मरम्मती कर दीजिए या तो शेड निर्माण कीजिए, है ना। वही बात यहाँ पे सुदृढ़ीकरण या शेड निर्माण आदि के लिए व्यय किया जाएगा 1 लाख। इसके बाद क्या है कि न्यूनतम जो है ना कम से कम आपका 3 लाख प्लांट एवं मशीनरी इत्यादि पर व्यय किया जाएगा। अब इसके बाद क्या है कि दूसरा जो आपको मैंने बताया कि पहला किस्त तो आपका 4 लाख मिला, दूसरा यानी कि 1 2 3 किस्त में मिलेगा, तो ये 4 लाख 4 लाख 2 लाख ऐसे करके मिलेगा। तो इसमें तो आपको मैंने बताया कि 1 लाख आपका जो है शेड निर्माण में और 3 लाख आपका मशीन पर। फिर इसमें ये 4 लाख जो दूसरा किस्त है ना, तो टोटलिंग आपको मशीन पे ही खर्चा करना है, तो 6 लाख हुआ। इसके बाद फिर इसमें जो 2 लाख है ना, तो अधिकतम 6 से 7 लाख मशीन पर ही खर्च करना है। समझ में आया? तो वही बात यहाँ पे मैं अपने से नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पे दिया हुआ है कि जो मशीनरी के लिए किया जाएगा, जो दूसरा किस्त के जो है ना मेरे भाई, यहाँ पे दिया हुआ है कि जो दूसरे चरण है ना, दूसरे चरण का जो 40% अधिकतम है उसको किस पे खर्च करना है, वो यहाँ पे दिया हुआ है कि जो 4 लाख है जो प्लांट एवं मशीनरी के रूप में व्यय की जाएगी। तृतीय चरण में जो दिया हुआ है 2 लाख अधिकतम जो है ना, ये है प्लांट एवं मशीनरी के रूप में किया जाएगा। तो अब इसमें एक बात आती है, जो ऑफिशियल वेबसाइट पे जो मॉडल DPR दिया हुआ है, तो उसमें हो सकता है कि जो मशीन है आपका महंगा महंगा होगा, तो उसमें आप अपने अनुसार या तो जो मशीन होगा ना वो मॉडर्न नहीं होकर के ओल्ड मॉडल का होगा, तो उसमें आप क्या कर सकते हैं। तो यहाँ पे कंडीशन दिया हुआ है कि 25% जो राशि का उपयोग मॉडल DPR से भिन्न प्लांट एवं मशीनरी के लिए किया जा सकता है। यानी जो 10 लाख की राशि है तो 2.5 लाख का दूसरा मशीन आप ले सकते हैं, वो ऐसा मशीन जो आपके सहूलियत के लिए अच्छा हो या जो नवीनीकरण हो, आधुनिक मशीन हो, जो आपके लायक का मशीन हो, या 2.5 लाख का मशीन आप चेंज कर सकते हैं। हालांकि उधर जो आपका जो 25% में आपका 75% मॉडल DPR के आधार पर ही आपको मशीन व्यय करना पड़ेगा, बाकी के जो 25% हैं उसमें आप बदलाव कर सकते हैं। अब देखा जाए तो 4 नंबर में इन भाई को क्या किया हुआ है कि जो पाव रोटी बेकरी के लिए था, अब इसमें जितना जो DPR में दिया हुआ था बस उसी के अनुसार यहाँ पे देखेंगे इतना अचल पूंजी हो गया, कार्यशील पूंजी हो गया, और तो कुल जो स्वीकृत कुल परियोजना लागत इनका 9 लाख इतना के आसपास था। तो जिसमें जो 40% आप करेंगे तो 3 लाख इतना के अनुसार यहाँ पे आएगा, तो यानी 4 लाख से कम ही इनका राशि आएगा, क्योंकि DPR इनका कम भरा हुआ था।
अब इसके बाद यहाँ पे देखेंगे 5 नंबर, बहुत ही इम्पोर्टेंट बात है ये 5 नंबर, समझ रहे हैं मेरे भाई। ये 5 नंबर क्या है कि इसमें आपका दिया हुआ है क्या कि उद्यमी द्वारा प्रथम किस्त की राशि बैंक खाते में प्राप्त होने की तिथि से 90 दिनों के अंदर व्यय कर उपयोगिता प्रमाण पत्र उद्यमी योजना के पोर्टल पर अपलोड करना सुनिश्चित करेंगे। ये बहुत ही अहम बात है। ये क्या है कि 90 दिन यानी 90 30 या 90 यानी 3 माह, समझे ना, 3 माह के भीतर आपका जो है ना ये जब पहला किस्त की राशि मिल जाएगा तो पहला किस्त की राशि मिलेंगे तो उसके बाद आपका ट्रेनिंग होगा, ट्रेनिंग का उपयोगिता प्रमाण पत्र ये सब डालेंगे तब ना द्वितीय किस्त मिलेगा। तो द्वितीय किस्त हेतु आपको क्या करना पड़ेगा, 3 माह के अंदर में जो राशि मिला है उसको उपयोगिता प्रमाण पत्र भर करके, मास्टर रोल भर करके, जितना भी जो आप क्रय करेंगे, GST bill हो गया, ये सब इनवॉइस हो गया, तो ये सभी ओरिजिनल और इनवॉइस का जो सैंपल जांच उसका जो है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट द्वारा किया जाएगा। इसलिए जो इनवॉइस आप देंगे ओरिजिनल बिल होना चाहिए, समझ रहे हैं। तो ये सब आपका 3 माह के अंदर में पोर्टल पर अपलोड कर देना है। इसके बाद है कि 6 नंबर देखेंगे मेरे भाई, परियोजना प्रतिवेदन में उल्लेखित राशि के विरुद्ध प्रथम किस्त की विमुक्ति के बाद प्लांट या मशीनरी आदि पर किए गए वास्तविक व्यय के मूल्यांकन आधार पर द्वितीय किस्त दिया जाएगा। वही बात यहाँ पर दिया हुआ है कि द्वितीय किस्त की प्रक्रिया के लिए आपका जो प्रथम किस्त का जो सही सही ढंग से आपने उपयोगिता प्रमाण मास्टर रोल भर करके देंगे, उसी के आधार पर ऑनलाइन चेक हो जाएगा और वो ऑनलाइन चेक होने के बाद ही आपका द्वितीय किस्त दिया जाएगा। द्वितीय किस्त के पहले एक बार और ट्रेनिंग 7 दिनों का ट्रेनिंग होगा। इसमें है कि 7 नंबर है स्वीकृत ऋण की वसूली यानी तृतीय किस्त की विमुक्ति के 1 वर्ष पश्चात यानी 13वें माह से प्रारंभ होगी। इनका कहना है कि अगर मान लेते हैं हम तीनों किस्त जब आपका दे देंगे, चिंता नहीं कीजिए, जब आपको मैं तीनों किस्त मैं दे दूंगा ना, जिस दिन से तीनों किस्त मिल जाएगा, तीसरा किस्त तक आपका मिल जाएगा, तो उसके 1 माह के बाद यानी 12वां महीना नहीं 13वें महीना से हम क्या करेंगे कि आपका जो पैसा जो रिटर्न करना है, सामान 84 किस्त में 7 वर्ष में रिटर्न करना है ना, तो वही ऋण की राशि वापस करने हेतु निर्धारित तिथि में चूक अगर होगा तो ऋण जो है ना सूद ब्याज सहित आपको रिटर्न करना पड़ेगा राशि, और बिहार स्टार्टअप फंड के ट्रांसफर खाते में दिया जाएगा। और इसके लिए एक नंबर बनेगा, उसके अनुसार आपका वो खाता नंबर को कौन पर जमा करना पड़ेगा वो आपको देगा जब तीनों किस्त मिल जाएगा तब, इसलिए चिंता नहीं करना है। इसके बाद हो सकता है कि अलग वीडियो बना दूंगा। अब 8 नंबर जो आप सोचते होंगे वो ऐसा नहीं होगा। इसमें क्या है कि 8 नंबर का रहा है क्या कि ये जो चार जो कंडीशन है, अगर इस कंडीशन को अगर आप फॉलो नहीं करते हैं तो भाई वह जो आपका राशि है ना उसको सूद ब्याज सहित आपका रिटर्न कर लेगा, यानी ऋण की आपको वसूली किया जाएगा। वही है कि यहाँ पर ऋण की वसूली कैसे किया जाएगा, किस आधार पर आपका वसूल कर लिया जाएगा। लाभुक द्वारा स्वयं व्यवसाय न कर किसी अन्य व्यक्ति के माध्यम से व्यवसाय किया जा रहा है, अगर वहाँ पे पता चल जाएगा जीएम को वो ये जो लाभुक है उसको वो अपने नहीं करके किसी दूसरे व्यक्ति से काम करवा रहा है, तब भाई वो आपका जो राशि दिया गया है 10 लाख की राशि वो रिफंड कर लिया जाएगा, रिकवरी कर लिया जाएगा। ख नंबर को अगर आप फॉलो नहीं करते हैं फिर भी आपका हाँ जैसे लाभुक द्वारा प्रत्यक्ष या अथवा परोक्ष रूप से उपक्रम को बेच दिया हो सकता है आप अपना प्रोजेक्ट को किसी दूसरे व्यक्ति के हाथ में अगर बेच देंगे तो फिर भी भाई आप दंड के भागी होंगे, सूद ब्याज सहित आपका पैसा रिफंड कर लिया जाएगा। ग नंबर है कि लाभुक द्वारा आवेदन में झूठी घोषणा किसी भी स्तर पर संज्ञान में आने पर जिनके आधार पर स्वीकृति निर्गत की गई है, है ना। अगर हो सकता है कि झूठी घोषणा है उसके आधार पर अगर संज्ञान में आया है और उसके आधार पर अगर आप स्वीकृत निर्गत हो जाएगा तो भाई आप दंड के भागी होंगे। लाभुक द्वारा एकारनामा एवं स्वीकृति आदेश के शर्तों का उल्लंघन किया गया, अगर उल्लंघन करेंगे तो भी वापसी कर लिया जाएगा। 9 नंबर है कि प्रथम किस्त की विमुक्ति के पश्चात एवं द्वितीय किस्त की विमुक्ति के पूर्व उपक्रम के परिसर का निरीक्षण किया जाएगा। हाँ, यहाँ पे देखिए जब प्रथम किस्त यानी पहला किस्त मिलने के बाद द्वितीय किस्त के मिलने से पहले स्थल पर जो है निरीक्षण एक बार किया जाएगा, समझ रहे हैं। हाँ, द्वितीय किस्त मिलने से पहले स्थल वेरिफिकेशन किया जाएगा, उसके बाद ही आपका जो है अगर कंडिका 9 में अथवा उल्लिखित किसी भी तरह की अनियमितता पाई जाती है तो स्वीकृति को रद्द करते हुए विमुक्त कुल राशि की वसूली राज्य सरकार के भू राजस्व के तौर पर ब्याज के तहत वसूली की जाएगी। यहाँ पर देख सकते हैं।
नमस्कार, मैं हूं harinarayankumar। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप इस प्रकार के कोई भी वीडियो मिस ना करें। तो जुड़िए हमारे साथ और देखते रहिए bst all tips.
Telegram Instagram पर जुड़ने के लिए BST type करना है, bst all tips type करना है। BST एक साथ रहेगा, ऑल एक साथ रहेगा, tips एक साथ रहेगा। टाइप करेंगे तो वहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे मेरा लोगो भी लग रहा है।